Hello everyone and welcome back to my channel Literature Library. I am Akanksha and today I'll be teaching you The Legend Behind a Legend by Hariharan Balakrishnan. Hariharan Balakrishnan एक राइटर थे और इस आर्टिकल को 22 जनवरी 2006 में द हिंदू में पब्लिश करवाया गया था। पहले समझते हैं लेजेंड का मतलब क्या है। The legend is a narrative about a very famous person और अगर कोई इंसान अपने काम में बहुत ज़्यादा माहिर हो तो उसको भी आप लेजेंड कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे दो लेजेंड्स की बात की गई है। The first one is Khairi जो कि एक टाइग्रेस है and the second one is Saroj Raj Chaudhary जो कि उसके मास्टर थे। Khairi was the tigress of Jashipur. Odisha में एक जगह है जशीपुर के नाम से, और उसने उस फॉरेस्ट को इतना फ़ेमस बना दिया था कि जशीपुर खैरी जशीपुर के नाम से जाना जाता था। Mister Saroj Raj Chaudhary Indian forest service के एक ऑफिसर थे and he had the capacity to handle wild animals. वो एक पिता की तरह खैरी का ध्यान रखा करते थे और at the end of the story हम लोग ये देखेंगे कि खैरी के डेथ के बाद सरोज राज चौधरी भी मर जाते हैं। स्टोरी की शुरुआत में ऑथर ये बताते हैं कि 25 इयर्स पहले उन्होंने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में खैरी के साथ दो दिन और दो रातें बिताई थी। फिर वो यहाँ से बताते हैं कि वो खैरी से कैसे मिले और वहाँ पे क्या-क्या हुआ। वो बताते हैं कि एक दिन उन्होंने द स्टेट्समैन नाम के एक न्यूज़पेपर में खैरी के बारे में पढ़ा था, जो कि उड़ीसा के सिमलीपाल फॉरेस्ट में रहती थी। वो एक डोमेस्टिकेटेड मतलब पालतू टाइग्रेस थी। वो आर्टिकल पढ़ने के बाद उनके मन में एक क्यूरियोसिटी हुई और वो खैरी से मिलना चाहते थे। उसके बाद वो बरहमपुर में रहने वाले एक सीनियर जर्नलिस्ट से कांटेक्ट करते हैं, जो उन्हें बताते हैं कि खैरी जिनके सुपरविजन में है वो एक बहुत ही स्ट्रिक्ट पर्सन है। फिर ऑथर उनके एड्रेस निकालते हैं और उनको लेटर लिखते हैं और उस लेटर में वो ये पूछते हैं कि क्या वो उनसे मिलने आ सकते हैं। और फाइनली उनको एक हफ्ते के अंदर सरोज राज चौधरी से जशीपुर आने के लिए Invitation मिल जाती है और उस Invitation में ये भी लिखा हुआ था कि वहाँ पे कैसे पहुँचना है। फिर राइटर भुवनेश्वर से बस लेके चार बजे वहाँ पे पहुँचते हैं। सुबह के चार बजे थोड़ा अंधेरा था तो राइटर सोच रहे थे कि उन्हें कहाँ पे जाना चाहिए, पर एक मिनट के अंदर एक फॉरेस्ट गार्ड आके उन्हें खैरी जशीपुर में वेलकम करता है। फिर वो उन्हें गाइड करके गेस्ट रूम तक ले जाता है और ये बोलता है कि आपके रहने के लिए यहाँ पे सारी सुविधाएं की गई हैं और आप जितना देर चाहें यहाँ पे रेस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद मिस्टर चौधरी उनसे मुलाकात करेंगे। फिर वो जब अपनी नींद पूरी करके उठते हैं तो सडनली वो टाइगर की आवाज़ सुन के डर जाते हैं। फिर कुछ देर बाद एक आदमी उनके लिए बिस्किट और चाय लेके आता है और वो बोलता है ये टाइगर और कोई नहीं बल्कि खैरी है। और खैरी डोर के बाहर ये चेक करने आई थी कि ये न्यू गेस्ट कौन है।
फिर वो अपना ब्रेकफास्ट खत्म करते हैं और उसके बाद एक क्विक शावर लेके मेन हाउस में मिस्टर चौधरी से मिलने जाते हैं। वहाँ पे मिस्टर चौधरी एक बड़े से चेयर में बैठे रहते हैं। मिस्टर चौधरी पचास साल के थे और वो एक पतले इंसान थे। राइटर ये नोटिस करते हैं कि सरोज राज चौधरी के घर में खैरी को छोड़ के और भी बहुत सारे जानवर थे। फॉर एग्ज़ाम्पल भालू थे, क्रेट थे और भी बहुत सारे पॉइजनस स्नेक्स थे। If you don't know what is krait, I will give you a picture on the screen. फिर सरोज राज चौधरी राइटर के साथ एक स्टोरी शेयर करते हैं। क्रेट एक बहुत ही पॉइजनस स्नेक्स में से एक माना जाता है। सरोजराज चौधरी खैरी के साथ एक एक्सपेरिमेंट करना चाहते थे और ये देखना चाहते थे कि उसे अगर एक स्नेक के साथ छोड़ा जाए तो उसका रिएक्शन क्या होता है। एक बार जब खैरी छोटी थी तब उनके घर से एक बेबी क्रेट मिला था। अगर कोई भी न्यू क्रिएचर उनके घर में आते थे तो खैरी बहुत ही क्यूरियस रहती थी उनके साथ खेलने के लिए। पर वो क्रेट जब भी खैरी के ज़्यादा पास जाता था, सरोजराज चौधरी उस स्नेक को पीछे से खींच लेते थे। ये कुछ समय तक चला। एक पॉइंट ऐसा आता है जब वो क्रेट पीछे घूम जाता है और सरोजराज चौधरी को काट लेता है। वो बच तो जाते हैं क्योंकि वो एक बेबी क्रेट था, पर क्योंकि वो पॉइजन उनके ब्लड में जा चुका था, वो हाइपोग्लाइकेमिया की एक परमानेंट पेशेंट बन जाते हैं। ये एक लो शुगर डिज़ीज़ है। फिर वो दोनों कुछ देर बातें करते हैं और फिर सरोजराज चौधरी को कुछ काम से बाहर जाना पड़ता है। फिर स्टोरी में आगे राइटर खैरी के बारे में लिखते हैं। खैरी मिस्टर चौधरी के पास फिफ्थ अक्टूबर 1974 में आई थी और उस टाइम वो सिर्फ़ दो महीने की थी। वो पहली बार आई थी तो बहुत ही ज़्यादा भूखी थी और बहुत कंफ्यूज भी लग रही थी। फिर मिस्टर चौधरी एक मदर टाइग्रेस की आवाज़ निकालते हैं और खैरी शांत हो जाती है। फिर next morning Saroj Raj Chaudhary writer के साथ इंस्पेक्शन पे निकलते हैं और अपनी जिप में जब वो लॉन्ग ट्रैवल पे जा रहे थे, वो राइटर के साथ अपनी लाइफ की एक इंसिडेंट शेयर करते हैं। वो बोलते हैं कि उनके एट्थ बर्थडे पे उनकी माँ ने उनको एक गन गिफ्ट किया था। पहले तो वो जंगली जानवरों का शिकार करने के लिए बहुत ही ज़्यादा शौकीन थे, पर धीरे धीरे उन्हें ये रियलाइज़ होने लगा कि इन बेजुबान और मासूम जानवरों को मारने में कोई खुशी नहीं है। उस टाइम सरोजराज चौधरी इंडिया के टाइगर प्रोजेक्ट के डायरेक्टर थे। फिर वो उस रात डीप जंगल में कैंप लगाते हैं और वो कैंप ज़मीन से पंद्रह फीट ऊपर था। राइटर बोलते हैं, ऐसा उन्होंने पहली बार एक्सपीरियंस किया था। उसके बाद राइटर वहाँ से चले जाते हैं, पर तीन महीने के बाद वो फिर से खैरी जशीपुर में आते हैं, क्योंकि उन्हें खैरी के बारे में और भी बहुत कुछ बातें जाननी थी। इस बार भी मिस्टर चौधरी उन्हें वेलकम करते हैं। इस बार सरोज राज चौधरी के घर में राइटर एक न्यू एनिमल को नोटिस करते हैं, जो कि एक यंग पाइथन मतलब एक अजगर था, which was also a kind of snake.
फिर राइटर सरोज राज चौधरी से एक दो घंटे बातें करते हैं और उनके बारे में ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद सरोज राज चौधरी को एक मैसेज आता है और उन्हें मीटिंग के लिए जाना पड़ता है। और वो मीटिंग अगले दिन दिल्ली में था, जिसके लिए सरोज राज चौधरी को अर्जेंटली फ्लाइट पकड़नी थी। फिर राइटर उन्हें कोलकाता के दमदम एयरपोर्ट पे छोड़ने जाते हैं और वो उनकी आखिरी मुलाकात थी। फिर तीन महीने के अंदर खैरी मर जाती है। खैरी के मरने के बाद सरोज राज चौधरी भी ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रहते हैं। राइटर बोलते हैं, एक लेजेंड की कहानी यहाँ पे एंड हो जाती है। यहाँ पे दो लेजेंड्स की बात की गई है, एक है खैरी और दूसरे हैं Saroj Raj Chaudhary. At the end of the story writer ये बोलते हैं कि आज 25 साल बाद भी वो उन्हें सैल्यूट करेंगे। So that was it for today's video guys. We'll meet in the next session and until we meet next, stay tuned to Literature Library. Do like, share, comment and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And thank you so much for visiting my channel.